Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. So students, कैसे हैं आप सभी लोग? और बहुत खुश होंगे, और अगर थोड़े दुखी हैं तो खुश रहिए। देखिए, खुश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारे एग्ज़ाम्स की। एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, ठीक है। तो एग्ज़ाम्स में देखो दो चीज़ें होती हैं। एक चीज़ तो ये होती है कि हम पूरा का पूरा चैप्टर उठाएँ और उसे पढ़ लें, या फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि जो टॉपिक्स हमें इंपॉर्टेंट लगते हैं या जो टॉपिक हमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे लगते हैं कि जब हम आंसर राइटिंग करें तो उस टाइम पे हमें ये टॉपिक्स यूज़ होने वाले हैं, यूज़फुल होंगे, तो हम ये कर सकते हैं कि इन टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके के काफ़ी सारे टॉपिक्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ढेर सारे टॉपिक्स हैं जिन्हें आप पढ़ के एग्ज़ाम में काफ़ी अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सिक्स federalism का topic, that is quasi federalism, cooperative federalism and competitive federalism. ये टॉपिक्स हैं, ठीक है, और ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग भी हैं, तो देखा जाए तो यूज़फुल हैं और आप लोगों के लिए भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं ये टॉपिक। आप पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी सारा नॉलेज गेन होने वाला है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। हम एक एक टर्म को बहुत अच्छे से समझेंगे। इंडिया के रिस्पेक्ट में भी हम देखेंगे कि इंडिया में क्या यूज़ किया जाता है। बहुत सुनते हैं हम federalism, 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 तो आज हम इसे क्लियर कर देंगे कि क्या होता है, ठीक है। देखो, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे quasi-federalism से। अगर इस इंडियन federalism के बारे में हम बात करें तो हम यूज़ करते हैं phrase that is quasi federalism. ये जो quasi-federalism का कॉन्सेप्ट है ये दिया गया था केसी वेयर के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि quasi-federalism का कॉन्सेप्ट किसने दिया, तो ये दिया केसी वेयर ने। अब जो quasi-federalism है ना, वो रिप्रेजेंट करता है strong centre with comparatively less stronger units, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ हम कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं कि quasi-federalism कॉन्सेप्ट क्या है, तो ये रिप्रेजेंट करता है स्ट्रॉन्ग सेंटर, मतलब जो सेंटर होगा वो बहुत स्ट्रॉन्ग होगा, और with comparatively less stronger units, और जो इसकी काफ़ी सारी यूनिट्स होंगी वो थोड़ी कंपैरिजन वाइज लेस होंगी। तो यहाँ पे अगर हम समझना चाहें कि क्या होता है quasi-federalism, तो यहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग है वो कौन है, सेंटर है, ठीक है। और अगर हम बात करें, ऐसे समझ लीजिए ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और कम जो स्ट्रॉन्ग है, मतलब जो लेस स्ट्रॉन्ग होगा या स्ट्रॉन्गर होगा वो कौन होंगी, यूनिट्स। और यूनिट्स को हम अब आप कहेंगे कि हम इंडिया के रिस्पेक्ट में कैसे समझेंगे, तो हम इंडिया के रिस्पेक्ट में भी समझेंगे।
आप बस इतना ध्यान रखिए, हो सकता है आपसे सिर्फ ये पूछा जाए कि quasi federalism क्या होता है, तो हमें यहाँ पे ये बताना है कि a quasi federalism represent a strong centre with comparatively less stronger units. Clear हुआ? तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनते हैं हमारे। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि इंडियन federalism में क्या है, quasi federalism हम यूज करते हैं। ये टर्म या कॉन्सेप्ट किसने दिया, केसी वेयर ने दिया। और ये रे-, क्या रिप्रेजेंट करता है, तो जो सेंटर होगा वो ज़्यादा स्ट्रांग होगा और यूनिट्स जो होंगी वो लेस स्ट्रॉन्गर होंगी। क्लियर हुआ? देखिए अब अगर हम इंडिया के रिस्पेक्ट में बात करें तो इंडिया में ये एक फॉर्मेटिव फेज की तरह रिप्रे-, मतलब डिस्क्राइब किया जाता है quasi federalism को। तो अब क्या होता है फॉर्मेटिव फेज, देखिए यहाँ पे देखिए, Ware describes the Indian case in its formative phase as a quasi federalism. तो यहाँ पे इंडिया के केस में यहाँ पे एक फॉर्मेटिव फेज में quasi federalism है। A unitary state with subsidiary federal features rather than a federal state with subsidiary unitary features. मतलब कि जो स्टेट है, ठीक है, तो यूनिटरी स्टेट है और उसी के साथ सब्सिडरी फेडरल फीचर्स हैं। यानी कि मेन क्या है, अगर हम बात करें तो यूनिटरी है और यूनिटरी के साथ क्या चल रहा है, फेडरल फीचर्स चल रहे हैं। ये हमको याद रखना है इंडिया के रिस्पेक्ट में, ना कि, अ, unitary state with subsidiary federal features rather than a federal state with subsidiary unitary features. Clear हुआ? तो इतना ज़्यादा नहीं, बस इंडिया के रिस्पेक्ट में आए तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये इस तरीके से कुछ quasi federalism शो करते हैं इंडिया में। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट हम आते हैं cooperative federalism. क्या होता है cooperative federalism? हमने काफ़ी सारे ऐसे examples सुने हुए हैं, आपने नीति आयोग सुना होगा, ठीक है। तो अब हम cooperative federalism समझेंगे क्या होता है। Cooperative federalism एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो रिलेशनशिप रिफ्लेक्ट करता है यूनियन और स्टेट के बीच में, ठीक है, जहाँ पे दोनों एक साथ आके रिजॉल्व करते हैं कॉमन प्रॉब्लम्स को with each other's cooperation in amicable manner, thus contributing towards the growth of a strong federation. इतना सारा पढ़ने से और बेहतर क्या होता है कि उसको समझ लेना, मतलब न, रटना नहीं है, समझ लीजिए। कुछ नहीं कह रहे हैं, cooperative federalism में ये कह रहे हैं कि यहाँ पे सेंटर और स्टेट एक साथ किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं एमिकेबल मैनर में, ठीक है, मतलब कि स्ट्रॉन्ग फेडरेशन की तरफ कंट्रीब्यूट हो, ये ध्यान रख के सॉल्व किया जाते हैं काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स को। अगर हम फिर से पढ़ें तो देखिए क्या लिखा हुआ है, बोथ कम टुगेदर, कौन-कौन, यूनियन और स्टेट्स, and resolve the common problems with each other's cooperation in any, uh, amicable manner, thus contributing towards the growth of a strong federation. तो cooperative federalism की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होता है कि दोनों साथ में वर्क कर रहे हैं, यूनियन और स्टेट्स दोनों, ठीक है। और प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करते हैं ये, और सॉल्यूशन इस तरीके से करते हैं कि वो कंट्रीब्यूट करते हैं स्ट्रॉन्ग फेडरेशन की तरह, ठीक है। अब देखिए ये बार-बार जो ये ऐसे हम लिख रहे हैं ना, इसका रीज़न ये है कि आप लोग भी ऐसा करा करें। कैसे? मान लीजिए आपने नोट्स बनाया और इतना सारा लिख लिया, अब जब आप पढ़ने बैठेंगे या तो आप एक हाइलाइटर लेके बैठ जाएँगे उसे हाईलाइट करने के लिए, या फिर आप रटना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि आप लोगों को ऐसा रट्टाफिकेशन पसंद है या प्रैक्टिकल वे में आंसर्स को अच्छे से समझना, ठीक है। मैं अगर आपको बताऊँ तो आप लोग ज़्यादा बेहतर तरीके से तब परफॉर्म कर सकते हैं जब आप आंसर्स को समझ लें, ठीक है। ये देखिए इस तरीके की फॉर्मेटिंग अगर आप अपने नोट्स में बनाएँगे तो आपको इतना सारा सब कुछ लर्न नहीं करना पड़ेगा। बस इतनी सी बात है यहाँ पे कि यूनियन और स्टेट एक साथ आके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन करते हैं एक दूसरे के कोऑपरेशन के साथ, ठीक है। और यहाँ पे कहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ये कि ताकि ग्रोथ हो सके स्ट्रॉन्ग फेडरेशन की, ठीक है। मतलब कोई भी फेवर में नहीं कर रहा है काम, किस चीज़ के लिए वर्क कर रहा है कि स्ट्रॉन्ग फेडरेशन के लिए कर रहा है। यहाँ पे ये शो करता है हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप यूनियन और स्टेट के बीच में, जहाँ पे किसी की मोनोपोली नहीं होती है, मतलब एक के ऊपर एक कोई नहीं रहता है। ऐसे समझिए, देखिए where none is placed over and above on the other. देखिए हॉरिजॉन्टल पावर की अगर मैं बात करूं, हमारे इंडियन गवर्नमेंट की ही बात करते हैं हम, स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन गवर्नमेंट में, तो हम देखते हैं कि यहाँ पे लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है और जुडिशियरी है, ठीक है। तो ये है हॉरिजॉन्टल पावर। हॉरिजॉन्टल पावर मतलब किसी के भी पास मोनोपोली नहीं है, या ये एक दूसरे को लीड नहीं करेंगे, रूल नहीं करेंगे। इंटरफेरेंस, अ, अलग तरीके से होगा, मतलब ऐसा नहीं होगा कि उन लोग के काम में कुछ प्रॉब्लम है। इसी तरीके से Cooperative Federalism में भी हॉरिजॉन्टल पावर होती है, मतलब कि यूनियन और स्टेट दोनों कोऑपरेशन के साथ वर्क करते हैं। यहाँ यूनियन ये नहीं कह सकता कि मैं सेंटर में हूँ या मैं मैन, मतलब मैं मेन हूँ तो इस वजह से जो मैं कह रहा हूँ वही होगा, ऐसा नहीं कहेंगे ना स्टेट्स ऐसा कहेंगे ना यूनियन ऐसा कहेंगे। तो ये होता है Cooperative Federalism, ठीक है, क्लियर हुआ। देखिए अब अगर यहाँ पे हम स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप की बात करें यूनियन और स्टेट के बीच में, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने कुछ इंस्टीट्यूशंस इनकॉर्पोरेट किए हैं जो शो करता है स्ट्रॉन्ग फेडरेशन। ठीक है, तो ये कौन से कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसा कि अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको नीति आयोग के बारे में बताया था। ठीक है, तो अब यहाँ पे कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं जो दोनों मिलके जहाँ पे यूनियन और स्टेट्स एक कॉपरेशन के साथ वर्क करते हैं। तो ये कौन से कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं, आइए हम देखते हैं। देखिए इंस्टीट्यूशंस, देखिए inter state councils, zonal councils, the seventh schedule. अब सेवेंथ शेड्यूल में डिवीजन ऑफ पावर्स के बारे में बताया गया है। ठीक है, जहाँ पे यूनियन, स्टेट और इस तरीके से पावर्स का और कॉन्करेंट लिस्ट में पावर्स दी गई हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या करती हैं towards the growth of a strong federation, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग फेडरेशन की ग्रोथ हो, इन सारी चीज़ों के लिए वर्क करती हैं। मतलब कि एक कॉपरेशन के साथ यूनियन और स्टेट्स वर्क करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट हम आते हैं Competitive Federalism पे। क्या होता है competitive federalism? Competitive federalism places all states the union on equal and competing footing where the best performing states can take the maximum benefits of the resources, services and taxes. Competitive federalism में क्या करते हैं, यहाँ पे सारे स्टेट्स को एक इक्वल और कॉम्पिटिंग फुटिंग पे रखा जाता है और जहाँ पे भी बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स होते हैं वो मैक्सिमम बेनिफिट्स ले सकते हैं रिसोर्सेज का, सर्विसेज का और टैक्सेस का। तो Competitive Federalism वैसे तो वर्ड से ही समझ में आ रहा है, बट यहाँ पे हमने क्या देखा कि Competitive Federalism में ऑल स्टेट्स होते हैं, ठीक है, और जो भी बेटर परफॉर्म करते हैं उन्हें क्या होता है, benefit comparison wise other states के ज़्यादा होता है। और ये कौन से कौन से बेनिफिट्स हैं, तो ये रिसोर्सेज हैं, सर्विसेज हैं और टैक्सेस हैं। ठीक है, क्लियर हुआ? तो एक चीज़ आप ऐसे समझिए कि ना आंसर्स को हम हंड्रेड लाइंस के या हंड्रेड वर्ड्स के या पैराग्राफ के आंसर्स को हम इतने शॉर्ट में भी कर सकते हैं। ठीक है, बस करना क्या है, थोड़ा सा समझना है। जब आप समझेंगे ना तो बहुत अच्छे से आंसर्स को समराइज कर सकते हैं। अब आपको क्लियर हो गया कि Competitive Federalism क्या होता है। ठीक है, देखिए ये इंश्योर करता है हेल्दी कंपटीशन को among all the states, leading towards better performance and delivery which constitute important part of governance. मतलब कि ऐसे स्टेट्स जो अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो उन्हें और क्या करेगा ये, यहाँ पे एक हेल्दी कंपटीशन लेके आएगा उनके बीच में, ताकि वो और अच्छे से वर्क कर सके। और ये इम्पॉर्टेंट पार्ट है गवर्नेंस का, ठीक है, वर्क करना और उसे डिलीवर करना दोनों चीज़। जो पोस्ट लिबरलाइजेशन एरा था ये रिफ्लेक्ट करता है ट्रेंड ऑफ cooperative federalism को। अब पोस्ट लिबरलाइजेशन एरा कैसे रिफ्लेक्ट कर रहा है Competitive Federalism को, तो देखिए जहाँ पे स्टेट्स ज़्यादा ऑटोनॉमस, अकाउंटेबल और एफिशिएंट थे अपनी फंक्शनिंग में, तो पोस्ट लिबरलाइजेशन एरिया में उस टाइम पे स्टेट्स ज़्यादा ऑटोनॉमस थे, इस वजह से और अच्छे से वर्क कर पाते थे। और यही चीज़ रिफ्लेक्ट करती है Competitive Federalism में। तो आई होप आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा जितने भी हमने टाइप्स पढ़े आज की quasi federalism क्या है, cooperative federalism क्या है और competitive federalism क्या होता है, ठीक है। अभी आपको क्लियर हुआ होगा अच्छे से, और अगर कुछ नहीं आया अभी समझ में तो आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आई होप मैंने जो आपको पढ़ाया वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल Step Up Academy को please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इससे ज़्यादा वीडियोस देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। Thank you.